नमस्कार साथियों, आइए शुरुआत करते हैं खास अपडेट की और आप सभी के बीच में हूँ एक बड़ी अपडेट के साथ में। आप सभी को दोस्तों बता दूँ कि आज के इस ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आप सभी का स्वागत करूँगा अपने चैनल पर। और आप सभी को बता दूँ कि जो ssc delhi police constable का दोस्तों एग्जामिनेशन हुआ था, उसी संबंध में आज की हमारी ये न्यूज़ है। और आपको बताना चाहूँगा, जैसा आपको दिखाई दे रहा था थंबनेल में कि रिजल्ट दोस्तों उसका कुछ समय पूर्व ही दोस्तों डिक्लेयर किया गया है। तो उसी संबंध में आप सभी को अवगत कराऊँगा पूरी विस्तार पूर्वक इस न्यूज़ को जानने के लिए मेरे साथ बने रहें। और आप सभी को यहाँ पर कट ऑफ भी दोस्तों बात करेंगे कट ऑफ पर कि कट ऑफ कितना गया है जो भी आपने एग्जामिनेशन दिया था। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जैसा आप देख पा रहे हैं थंबनेल में मैंने लिखा है कि direct link to download result. तो दोस्तों रिजल्ट का जो प्रोसेस है उसके लिए भी आपको बताऊंगा किस प्रकार अपना रिजल्ट आप डाउनलोड कर पाएंगे। सीधा का सीधा मैं लिंक जैसा मैंने आपको लिखा है मैं प्रोवाइड कराऊंगा उसके लिए। और उसके साथ साथ दोस्तों अब आइए बात कर लेते हैं सीधे से अपनी कट ऑफ के ऊपर, जो कि कुछ समय पूर्व ही दोस्तों ये ऑफिशियल अपडेट आया है। दोस्तों बात करें अगर हम लोग यहाँ पर शुरुआत करेंगे अपने कांस्टेबल के मेल कैटेगरी से, और धीरे-धीरे आप जैसा देख पा रहे हैं कि यहाँ अलग-अलग कैटेगरीज में male and then female category की तरफ हम लोग जाएंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं यहाँ पर इस मेल कैटेगरी से। दोस्तों आप सभी को बताना चाहूँगा, सबसे पहले शुरू करूंगा मैं ई डब्ल्यू एस, मतलब जो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन दोस्तों रहता है वहां से बात करने वाले हैं। दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि ई डब्ल्यू एस का दोस्तों यहां पर जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स हैं, नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हैं 5856। और दोस्तों यहां पर आप देख पा रहे हैं कि इसके कट ऑफ को अगर हम बात करें तो 60.242 यहां पर कट ऑफ गया है, जिसमें पार्ट वन का 22.5 है और पार्ट टू का 15.5। और यहाँ पर लास्ट सेलेक्टेड कैंडिडेट का दोस्तों आप देख पा रहे हैं सेकेंड ऑफ मे 1999, जो कि उसका डीओबी है। बात करें एससी कैटेगरी का तो लगभग 8604 यहाँ पर अभ्यर्थी आपके सामने जैसा आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, यहाँ पर डिस्प्ले मैंने कर रखा है। और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर सत्तावन दशमलव नौ छः अंकों के साथ दोस्तों यहाँ पर कट ऑफ गया है। बात करें दोस्तों अपने एसटी कैटेगरी की तो जैसा आप देख पा रहे हैं कि अट्ठावन दशमलव जीरो तीन जीरो यहाँ पर कट ऑफ गया हुआ है, जिसमें पार्ट ए का तेरह दशमलव पाँच और पार्ट बी का 24 अंक यहाँ पर कट ऑफ है। कुल सेलेक्टेड अभ्यर्थी जो एसटी कैटेगरी के हैं वो 2904 हैं। अब धीरे-धीरे बढ़ते हैं अपनी ओबीसी और जनरल कैटेगरी की तरफ। तो ओबीसी की बात करें तो दोस्तों आप तीन हज़ार छियानबे अभ्यर्थियों का दोस्तों यहाँ पर सिलेक्शन मतलब आगे के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है। वहाँ पर छाछठ दशमलव आठ एक एक अंक यहाँ पर दोस्तों कट ऑफ गया हुआ है उनका। और यहाँ पर पार्ट वाइज भी आप देख पा रहे हैं जैसा कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है 21.75 एंड 22.5। बात करें अब अपनी दोस्तों जनरल कैटेगरी, मतलब जो अनरिजर्व यहाँ पर कैटेगरी रहती है, जिसमें दोस्तों आप सभी को बताना चाहूँगा बत्तीस हज़ार नौ सौ छिहत्तर अभ्यर्थियों को दोस्तों शॉर्टलिस्ट किया गया है। और बात करें इसके कट ऑफ की तो आप देख पा रहे हैं कि सबसे ज़्यादा कट ऑफ आपका इस बार अनरिजर्व कैटेगरी का ना जा करके बल्कि ओबीसी का गया है, जो कि आप देख पा रहे हैं छाछठ दशमलव आठ एक एक था। और इस बार यहाँ पर जनरल कैटेगरी का कट ऑफ कुछ कम है, पैंसठ दशमलव जीरो तीन दो। यहाँ पर पार्ट वन में इक्कीस और पार्ट टू में तेईस दशमलव सात पाँच यहाँ पर दोस्तों गया है कट ऑफ आपका। बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर अब जो स्पेशल कैटेगरी है एक्स सर्विस मैन का, जैसा आप देख पा रहे हैं, या इसी संबंध में कमांडो का जो मतलब वो ex service man other category का था और एक्स सर्विस मैन यहाँ पर कमांडो कैटेगरी का था, तो उसका भी दोस्तों कट ऑफ आपको नजर आ रहा है। एक सौ दस अभ्यर्थियों को शॉर्ट लिस्ट किया गया है इसी कैटेगरी के पच्चीस दशमलव एक छः। तो इस तरीके से दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसका मैं यहाँ पर लिंक दे दूंगा Telegram ग्रुप का, वहाँ पर आपको दोस्तों इसका पीडीएफ मिल जाएगा। आप विस्तार पूर्वक अपनी कैटेगरी वाइज अपना जो भी यहाँ पर डेटा है उसको आप वेरीफाई करके देख पाएंगे। यहाँ पर जल्दी से फीमेल पे बात कर लेते हैं, जो मेन आपका यहाँ पर रहने वाला है। फीमेल कैटेगरी में बात करें ई डब्ल्यू एस, तो बहुत ही कम कट ऑफ गया दोस्तों। अगर मैं जनरल कैटेगरी के मेल यहाँ पर मतलब एक तरीके से मैं अगर मेल कैटेगरी से रिलेट करूँ यहाँ पर, तो आप देख पा रहे हैं कि जनरल कैटेगरी हो या ओबीसी, एससी, एसटी, किसी भी कैटेगरी को आप देख पा रहे हैं कि महिलाओं के लिए दोस्तों कट ऑफ बहुत ही कम गया है। जैसा मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी जिसमें तीन हज़ार दो सौ सोलह अभ्यर्थी जो है यहाँ पर आगे की तरफ भेजे गए हैं, इवन शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं, और अड़तालीस लगभग उसका कट ऑफ गया गया है पार्ट ए तेईस और पार्ट बी पंद्रह अंकों के साथ यहाँ कट ऑफ है। बात करें अगर हम लोग ओबीसी कैटेगरी की तो पचपन दशमलव छः छः, चौदह दशमलव पाँच पार्ट ए में और पार्ट बी में चौबीस अंक, और उसके साथ ही आपकी अंतिम फाइनल जो अनरिजर्व कैटेगरी रहती है पचपन दशमलव छः चार अंकों के साथ दोस्तों यहाँ पर कट ऑफ आपके सामने जैसा स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है गया है। तो दोस्तों यहाँ पर ये अपडेट मैंने आप तक पहुँचाने की कोशिश की है और उम्मीद करता हूँ कि जो भी मैंने यहाँ पर आपको बताया है वो आप तक जरूर बात पहुंची होगी। अब दोस्तों मैं अंत में आपसे आता हूँ आपके रिजल्ट के बारे में बात करने के लिए, क्योंकि ये तो कट ऑफ का डेटा हो गया। दोस्तों रिजल्ट के लिए मैं आपको सीधा बता दूं कि रिजल्ट के लिए आपको छोटा सा काम करना है, आपको जाना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने वहां पर एक डायरेक्ट लिंक आपको प्रोवाइड करा दिया है, जिसके आप यूज़ करके जिसका अपना रिजल्ट प्राप्त कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर यदि आपको किसी प्रकार की कोई समस्या होती है तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं और उस संबंध में आपको मैं जानकारी ज़रूर पहुँचाऊँगा। दोस्तों उम्मीद करूँगा कि आप तक जो भी जानकारी पहुँचाने की कोशिश की थी पहुँची है। यदि प्लीज़ दोस्तों बस इतना ही अंत में कहूँगा, यदि आपको लगता है वास्तव में कि मेरा प्रयास सफल है, मैंने जो भी आप तक पहुँचाने की कोशिश की है, जो भी आपको जानकारी दी है वो वाकई में सही है, तो प्लीज़ भविष्य के लिए आप इसी तरह की अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर टच कर लें, ताकि ऐसी अपडेट्स आपको भविष्य में भी मिलती रहें, और इस वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि आपके अन्य साथी भी इस जानकारी को प्राप्त कर पाएँ। तो दोस्तों यदि आपको प्रयास अच्छा लगा है तो अंत में यही निवेदन करूंगा, लाइक करके शेयर भी करिएगा, ताकि मेरा जो भी आपका ये मोटिवेशन मेरे काम आएगा कि जो भी आप यहाँ पर एक आपका शेयर मुझे मोटिवेट कर सकता है नेक्स्ट वीडियो के लिए और अपनी कोशिश को और बेहतर करने के लिए। तो बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी का दिन शुभ हो।